Hello Friends, I am Champion Mahipal आज हम HTML में सीखने जा रहे हैं कि HR Tag and BR Tag को हम किस तरह से यूज़ कर सकते हैं तो सबसे पहले HR Tag HR Tag किस लिए यूज़ आता है अगर हमें एक horizontal line draw करनी है तो वहाँ पर हम HR Tag का यूज़ कर सकते हैं BR Tag का यूज़ होता है फोस्ट line break के लिए अगर हम एक paragraph में लिख रहे हैं और हम चाहते हैं कि नया paragraph क्रेट करने के जागर next line से हमारा जो आके का टेक्स्ट है वो शुरू हो जाए तो वहाँ पर हम BR Tag यूज़ कर सकते हैं तो आए देखते हैं हम किस तरह ऐसे इसे यूज़ कर सकते हैं मैंने यहां पर body में मैं चाहता हूं वायर डाटा के बाद एक horizontal line शो करें तो उसके लिए मैंने एच्चा टेग यूज़ किया एच्चा टेग का जो लेटेस्ट फोर्मेट है उसके अंदर एच्चा लिखने के बाद हम एक स्पेस के बाद स्लेश देते हैं यह इसका जो लेटेस्ट वर्जन है इसके अंदर इसका यह सेंटेक्स है आप चाहें तो बीना स्लेश के भी इसको यूज़ कर सकते हैं बड़ यह recommended है कि आप इस तहें का फोर्मेट ही यूज़ करें इसके बाद मैं चाहता हूँ एक पैराग्राफ ना क्रेट करके नेक्स्ट लाइन से जो मैं आगे का टेक्स है वह वो शो करना चाहता हूं तो उसके करने लिखा I love html and then at last p tag कर दिया जो एक चीज नोटिस करने वाल यह इसमें यह है कि बिया टैग और एक्चार टैग इन दोनों का एंडिंग टैग नहीं है यह सिंगल टैक्स होते हैं मिन्स अगर हमने एक्चार टैग को यूज किया तो हमें एक बार यूज करना है इसको एं इसके अंदर हम इसके एट्रिबूट्स भी दे सकते हैं कि हमें कितनी थिकने चाहिए वगयरा वगयरा उसके बद माइनेम इस चैंपियन महीपाल लिखाया देन फोस ब्रेक लाइन ब्रेक हुआ देन आई लब html प्रेंट हो गया एस्टी आई लब html टाइप हो गया तो